Hello friends, welcome to my channel Truth of Share Market. So discuss कर लेते हैं Nifty bank Nifty analysis for 25 October 2023। First of all this video is only for education purpose. यहाँ मेरा Telegram link and WhatsApp number given है, सो प्लीज़ ज्वाइन कर लें। स्टार्ट करते हैं with big player data, but उससे पहले जो लास्ट डे एनालिसिस थी अगर आपने देखी है तो उसमें लेवल मेंशन था 19,250 एंड ऑलमोस्ट वो आ चुका है। सो, अब यहाँ पर क्या होल्ड कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है। क्यों? क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है ना, और यहाँ पर होल्ड करके कंसोलिडेशन कर सकता है। अगर उसे ब्रेक भी करना है तो भी होल्डिंग हो सकती है ना। अब ये नहीं कि नहीं ब्रेक नहीं हो सकता, ऐसा ऐसा सच नहीं है ना, ब्रेक हो सकता है, बट हायर प्रोबेबिलिटी की बात करें कि चांसेस क्या रहेंगे तो 80% चांसेस रहेंगे कि होल्डिंग करें और 20% चांसेस रहेंगे कि ब्रेक करें, है ना। तो अगर होल्डिंग करता है और बाउंस भी अगर आएंगे तो ज़्यादा बड़े नहीं आएंगे जो ग्लोबल सिनेरियो है, है ना। तो क्या होगा कि छोटे मोटे बाउंस, छोटे मोटे पुल बैक, ये चीज़ें रहेंगी, बट आपके ऑप्शन में अगर आप ट्रेड करते हैं तो आपका पैसा नहीं बनेगा, है ना, वो डिके ही होते रहेंगे। तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखना। एंड अगर एक दो लेवल हैं जहां आपको ट्रेड मिल सकती है, बाकी दिन आपको ट्रेड को अवॉइड करना पड़-, पड़ेगा, ताकि आपने जो कल अर्न किया हो या फिर जो भी अर्निंग की हो उसे एटलीस्ट बचा सकें, है ना। ये ज़रूरी है। मार्केट में डेली ट्रेड करेंगे तो फिर आप लॉस में ही रहेंगे, है ना। तो आपको क्या करना है, बेनिफिट करना है, आपको आइडेंटिफाई करना है किस दिन मुझे ज़्यादा रिस्क लेनी है, किस दिन मुझे कम रिस्क लेनी है एंड किस दिन मुझे ट्रेड ही नहीं करना। तो यहाँ चलो अब आप अब बात कर लेते हैं बिग प्लेयर डेटा की। बिग प्लेयर डेटा की बात करूँ तो देखो यहाँ पर ये तीन कैश मार्केट में दोनों ने बाय कर रखा है, यानी एफ आई एस ने भी बाय कर रखा है, डी आई एस ने भी बाय कर रखा है। इंडेक्स फ्यूचर में अगर हम देखें तो एफ आई एस ने छोटी सी सेलिंग कर रखी है, तो ये तो अवॉइड कर सकते हो, इतना बड़ा डेटा नहीं है। एक चीज़ यहाँ पर जो आपको पता होनी चाहिए कि दोनों ने बाय कर रखा है, कुछ तो पॉजिटिव है, बट मार्केट इतना फॉल किया मतलब थोड़ी पैनिक सेलिंग थी। और, अ, पैनिक सेलिंग किसने की, या तो कोई प्रो प्लेयर निकला था क्योंकि आज की छुट्टी थी, एंड या फिर यह हो सकता है रिटेलर्स ने पैनिक में सेलिंग की। ये फॉल जो है उसको ये डेटा सपोर्ट नहीं कर रहा है ना। तो अब क्या एकदम कल वापस वहीं पहुंच जाएंगे, उसके चांसेस भी कम है, बट हाँ ये है कि पुल बैक आ सकता है, एक अच्छा खासा पुल बैक आ सकता है। जैसे अगर बात करें 280 पे मार्केट बंद है, 370 और, अ, 490, 490 के ऊपर नहीं जा सकता, या 450, 460 इसके ऊपर नहीं जा सकता है ना अभी। तो अभी देख लेते हैं कि F I S index option, index option की बात करें तो 14,000 करोड़ की सेलिंग की है, मतलब या तो ये मार्केट को साइडवे कराएंगे या फिर मार्केट को थोड़ा सा ऊपर लेके आएंगे, थोड़ा सा ऊपर लेके आएंगे तो इसका मतलब ये नहीं कि हम कॉल खरीद के बैठ जाएं, क्योंकि कॉल की प्रीमियम भी डिके होंगी। जैसे अगर धीरे धीरे ऊपर ले जा रहे हैं तो कॉल की प्रीमियम मान लो एक एक दो दो पॉइंट बढ़ रही है और एक छोटी सी रेड कैंडल बनी तो कॉल की प्रीमियम ख़त्म हो जाएंगी, है ना। ये सिनेरियो आपको कल देखने को मिलेगा। तो इसके लिए क्या है, या तो हम अवॉइड ही करें या फिर जब ऊपर चला जाए और कोई लेवल पे आए, अभी चार्ट में देखते हैं तो वहाँ पर हम पुट बाय करें, ठीक है। चलो अब देख लेते हैं इंडेक्स ऑप्शन में इन्होंने Nifty में भी काफ़ी बड़ी सेलिंग की है एंड bank-nifty में बात करें तो इसमें बाइंग की है, ठीक है। फिन Nifty में बात करें तो फिन Nifty और मिड कैप Nifty कल एक्सपायरी थी, इन दोनों में सेलिंग है, ठीक है। तो ये जो डेटा है फिन Nifty और bank-nifty का, ये भी इंडिकेट जो कर रहा है that is for sideway movement. इसमें भी बड़े मूवमेंट के एक्सपेक्टेशन नहीं है। अगर थोड़ा बहुत आप थोड़ा बहुत पुल बैक बड़ा भी हुआ तो लास्ट में वो नीचे आके क्लोज करेंगे, ठीक है। तो इस चीज़ को, या नीचे अगर जा रहा है तो वो कोशिश करेंगे वापस ऊपर ऊपर ला के क्लोज करें, ठीक है। तो इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना। अच्छा, अब बात कर लेते हैं स्टॉक फ्यूचर। स्टॉक फ्यूचर में काफ़ी बड़ी क्वांटिटी इन्होंने उठाई है। फ्यूचर में उठाने का मतलब क्या है, देखो यहाँ पर तो क्या होता है कि मान लो एट्टी पॉइंट का या हंड्रेड पॉइंट की उन्होंने कॉल उठाई है, तो क्या होगा, ऊपर जाके कॉल डिके हो जाएगा, यानी हंड्रेड पॉइंट बाद दो दिन बाद एक्सपायरी है तो वो डिके हो जाएंगे, ठीक है। ज़्यादा ऊपर बड़ा मूवमेंट हुआ तो बेनिफिट होता है, बट फ्यूचर में एज सच नहीं होता। फ्यूचर में अगर इन्होंने उठाया तो मान लो bank-nifty सौ पॉइंट भी जाएगा तो भी यहाँ सौ पॉइंट बन जाते हैं या नब्बे पॉइंट बन जाते हैं, ठीक है। तो इस, इस लॉजिक से इन्होंने फ्यूचर तो उठा रखा है, बट यहाँ बाकी ऑप्शन में मेजर सेलिंग कर रखी है। स्टॉक ऑप्शन की बात करें तो स्टॉक ऑप्शन में भी इन्होंने 340 करोड़ की बाइंग कर रखी है। विक्स देखें, विक्स इतना नहीं बढ़ा जितना बड़ा फॉल था, ठीक है। एक टाइम था विक्स दिन में six to seven percent down था, ठीक है। एंड उसके बाद फिर आपने देखा होगा कि मूवमेंट किस वे में हुआ है, वो भी लास्ट टू कैंडल्स में, ठीक है। अब बात कर लेते हैं so that is Nifty chart. ये इंपॉर्टेंट है। देखो यहाँ पर काफ़ी दिन सपोर्ट लिया था इसने 250 के अराउंड, और ये कल लेवल आपको गिवन थे कि यहाँ ये अगर मार्केट फॉल होगा तो यहाँ पर सपोर्ट लेगा। एंड उसके बाद अगर मार्केट ने फॉल किया, मुझे भी ये एक्सपेक्टेशन थी कि दो दिन में मार्केट में ये फॉल होगा। हाँ, मैं ट्रेड में था, वो अलग चीज़ है, बट हाँ मुझे भी ये एक्सपेक्टेशन थी कि मार्केट एक दो दिन में ये फॉल करेगा, क्योंकि डेटा तो बिल्डअप हो चुका था। लास्ट टू के टू कैंडल्स में इसने इतना बड़ा फॉल दिया, ऑलमोस्ट 19,255 इसको ही टच किया एंड यहाँ पर रुका है। देखो यहाँ कितना कंसोलिडेशन हुआ है इतनी रेंज में, यानी 490 से 255 ये रेंज, इसमें कितना कंसोलिडेशन हुआ है इसको देख के चलो। अब अगर आप 300 का कॉल भी देखेंगे तो वो भी सौ सवा सौ रुपये का होगा, है ना। और उसकी बात करूँ तो देखो ये नहीं, 300 का कॉल तो आपका सा-, सत्तर रुपये का है, सत्तर रुपये का है तो क्या होगा, 370 तक जाएगा, वो सत्तर रुपये अस्सी नब्बे हो जाएगा, और जैसे ही हल्का सा नीचे आया वो वापस 40 आ जाएगा। ये सिनेरियो आपको देखने को मिलेंगे। तो इसलिए ही मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पर हमें अवॉइड करना है। एक सिनेरियो बनता है कि यार ये 15 मिनट के कैंडल में इसके नीचे आ जाए और फिर नेक्स्ट कैंडल में इसके ऊपर आ जाए, तब हम कॉल बाय कर सकते हैं, क्योंकि ये नीचे आएगा तो कॉल की प्रीमियम बिल्कुल ख़त्म हो जाएँगी। और अगर ये ऊपर आएगा यानी ये फेक ब्रेकआउट साबित हुआ, कब होगा, जब रेड कैंडल से नीचे जाए और ग्रीन कैंडल से ऊपर आए। अगर ये ऊपर आएगा तो फिर आपको एक, अ, मूवमेंट मिलेगा और प्रीमियम सस्ती मिलेंगी, ठीक है। तो सस्ती प्रीमियम खरीदनी हमें कब होंगी वो, इस कंसेप्ट से। और अगर गलती से मान लो एकदम ऊपर जाने लग जाए और यहाँ पर जाकर एक ग्रीन कैंडल से इसका भी ब्रेकआउट दे दे 500 का और रेड कैंडल से वापस आ जाए, तो ये भी आपका एक सिनेरियो बनेगा जहाँ आपको सेल करना है, यहाँ आपको बाय करना है, यहाँ आपको सेल करना है। एस एल क्या लेके चलोगे, इन दोनों कैंडल के हाई को एस एल लेके चलोगे और यहाँ इन दोनों कैंडल के लो को आपको एस एल लेके चलोगे। तो दो तो ये, अ, सेटअप हैं जो आपको यूज़ करने हैं अगर कल मार्केट इन दोनों लेवल को ब्रेकआउट करके वापस रेंज में आता है तो, ठीक है। ये चीज़ आई होप क्लियर होगी। लेवल क्या इंपॉर्टेंट है, तो लेवल देखो अब 500 और 250 ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है। 250 टूटने का मतलब ये नहीं होता कि 230 चला गया, ठीक है, ये, ये क्लियर रखना। तो आपको दो कैंडल 15 मिनट की देखनी पड़ेंगी कि अगर नीचे गया रिटेस्ट करके क्लोजिंग अगर नीचे हो रही है तो अलग बात है, बट अगर नी-, 15 मिनट की कैंडल नीचे गई और ऊपर आ गई तो वो ब्रेकआउट फेल हो चुका है ना, फेल हो गया मतलब बायर एक्टिव हो जाएँगे। तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखना। लेवल यहाँ मेंशन है, अगर 255 टूटा तो उन्नीस हज़ार सेवेंटी फाइव ये फर्स्ट लेवल होगा और 18,900 ये आपका सेकंड लेवल होगा। यहाँ तक की एक्सपेक्टेशन सबको है, सबको है मतलब अगर यहाँ जाना भी होगा तो इसके नीचे भी जाएगा और फिर नीचे सौ सवा सौ डेढ़ सौ पॉइंट नीचे जाके एकदम बाउंस करेगा, फिर इसके ऊपर आएगा और फिर जर्नी स्टार्ट होगी। क्यों? क्योंकि सबको यहाँ तक की एक्सपेक्टेशन है तो सब के टारगेट यहाँ होंगे, यहाँ सब कॉल लेंगे और एक छोटा सा एसएल नीचे लगाएँगे 50 पॉइंट का, तो वो एसएल भी तो लेना होता है ना बड़े प्लेयर को। तो इसकी वजह से थोड़ा अगर यहाँ आएगा तो नीचे भी जाएगा, 50-100 पॉइंट नीचे जाएगा, उसके बाद वापस आएगा। आपकी बाइंग कब बनेगी? जब वो वा-, नीचे चला जाए और वापस आके यहाँ पर आए, तब आपकी बाइंग बनेगी। यहाँ पर स्कैल्पिंग करना है तो 5-10 मिनट के लिए यानी निकल जाना है, स्कैल्पिंग करना है, यहाँ आया स्कैल्प हुआ, आपको, अ, टारगेट मिले, आपको निकल जाना, ठीक है। ज़्यादा वेट नहीं करना, पता चला नीचे चले जाए, क्योंकि जैसे आएगा इंपॉर्टेंट लेवल पे जब भी आएगा तो थोड़ी तो बाइंग आएगी, है ना, तो उसका बेनिफिट उठाना है स्कैल्पिंग से।
ओके, ऊपर के लेवल क्या है, फोर नाइन्टी फोर यानी 19,500 जब तक नहीं टूटता कोई बाइंग की ज़रूरत नहीं है। 500 टूटता है तो हम 630 एंड देन 720 ये आपके टारगेट रहेंगे अपवर्ड डायरेक्शन में। बात कर लेते हैं next bank Nifty. Bank Nifty का इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देता हूँ। एक तो ये ट्रेंड लाइन बना लेना है, ये यहाँ पर और इसके आगे भी आपको कैंडल्स को सपोर्ट देती मिलेगी, ठीक है। इसका ब्रेकडाउन हुआ है। अब कल क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, एक पॉसिबिलिटीज़ है आपको सबसे अच्छी ट्रेड मिलेगी इसको जब टेस्ट करेगा, ठीक है, इसको टेस्ट करेगा और अगर इसको ब्रेकआउट कर दे तो अच्छी बात है। आपको बस वेट करना है कि ये ब्रेकआउट कब फेल हो, यानी नीचे कैंडल्स हैं और फिर यहाँ सेल करना है, या तो डायरेक्टली भी सेल कर सकते हैं और यहाँ पर भी सेल कर सकते हैं। जब डायरेक्टली सेल करोगे तो आपका एसएल जो रहेगा दैट इज़ 600। बट अगर आप डायरेक्टली नहीं कर रहे, इस टाइप से सेटअप बनने के बाद कर रहे हो, तो फिर इन दोनों कैंडल का हाई आपका एसएल रहेगा। सो, एक तो लेवल ये हुआ, दूसरा लेवल कहाँ हुआ, दूसरा ये नीचे एक ट्रेंड लाइन आएगी, ठीक है, इस ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लेगा, या ये जो मार्केट है अगर आप ये कैंडल्स वन डे की कैंडल्स लगाएंगे तो ये आपको खुद ही ये ट्रेंड लाइन बना के दे देगा। इनके हाई को ज्वाइन करना है, हाई में विक के हाई पे कंसिडर कम करना है आपको, आपको कैंडल्स के हाई पे, जैसे ये अगर लो देखूं तो लो यहाँ तक है, बट लो का क्लोजिंग ओपनिंग इन पे ज़्यादा फोकस करना है ना, मैक्सिमम जहाँ ज्वाइंट हो उन पे आपको एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करनी। तो सेकंड यहाँ बाइंग बनेगी कहाँ, 42,800 के अराउंड, ठीक है, 800 एंड 850, ये लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है कल के लिए। यहाँ बाइंग बनेगी फॉर द टारगेट ऑफ 43,100 के अराउंड, है ना। एंड, uh, एक ये सेटअप और एक ये सेटअप, बस ये दो सेटअप है जिन पर हमें वर्क करना है, इसके अलावा हमें अवॉइड करना है। हमें कहीं भी इस टाइप से बाइंग नहीं करनी कि ये ब्रेकआउट हो गया हम बाइंग करके बैठ जाएं, ठीक है। वो सेटअप परसों यूज़ कर सकते हैं, कल डीके के चांसेस हैं, तो बस अगर फेक ब्रेकआउट हो तो हमें यूज़ करना है, अदरवाइज़ नहीं करना, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर यहाँ से अगर बाय करोगे और एक छोटी सी रेड कैंडल आपकी पूरी प्रीमियम ख़त्म कर देगी, इस चीज़ का ध्यान रखना। आ, हो सकता है मार्केट आवर्स के बाद आपको ये चीज़ समझ में आए, तो जितना जल्दी समझ में आए उतना बेहतर है, ठीक है। सो, इसके लिए लेवल क्या इंपॉर्टेंट है, टू फोर टू फिफ्टी के बाद फाइव ट्वेंटी एंड फिर सेवन एट्टी। नीचे की बात कर लें तो one hundred and forty three thousand one hundred के नीचे forty two thousand eight fifty and then forty two thousand six hundred, ये लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे इन bank-nifty.
Option chain की बात कर लेते हैं। Option Chain क्या इंडिकेट कर रहा है, तो देखो Option Chain 19,280 पे क्लोज हुआ है मार्केट। यहाँ अगर हम देखें तो यहाँ पर मेन जो रेजिस्टेंस है that is उन्नीस पाँच सौ पर काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, और मेन जो सपोर्ट है वो बना हुआ है 19,000 पे, ठीक है। ये तो काफ़ी, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक मूवमेंट पॉसिबल है, ठीक है। इसका मतलब केवल इतना है। बट, आ, आसपास सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस देख लेते हैं। 400 पर भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, इजीली नहीं टूटेगा, टूटेगा तो भी फेल होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। 300 टूट सकता है, हाँ 300 टूट सकता है, और आपका 300 पर रेजिस्टेंस भी है, ठीक है। तो रेजिस्टेंस है और सपोर्ट भी है, और, अ, 200 पर सपोर्ट है, तो ये अच्छे सपोर्ट है, इससे वीक सपोर्ट नहीं है ना, वीक सपोर्ट नहीं है, अच्छे सपोर्ट है। रेजिस्टेंस आपका 400 से 500 के बीच अच्छा है। तो अभी मूवमेंट के लिए अगर हम देखें तो 200 से 350, 400 ये लेवल है इम्पोर्टेंट। यहाँ से लेकर यहाँ तक मूवमेंट पॉसिबल है मार्केट में, बट इससे ज़्यादा मूवमेंट की उम्मीद मत करना, ठीक है। इसमें, अ, ऊपर जाएगा, जाते टाइम ही बुक करने आपके लेवल वाइज, वापस आने का वेट करोगे या फिर आप सोचोगे कि, अ, थोड़ा नीचे आएगा तो मैं एसएल लगा दूं, तो एसएल तक ऑप्शन की प्रीमियम बिल्कुल डिके हो जाएगी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि 19,200, यहाँ बिल्कुल बाइंग बनती है कॉल, ठीक है, बट ऐसे बड़े फॉल में नहीं है ना, अगर आ रहा है कंसोलिडेट कर रहा है तो हम यहाँ बाय कर सकते हैं 200 पे, ठीक है, क्योंकि 250 सबको लग रहा है, 250 ब्रेक करेंगे, थोड़ा 220 तक लेकर आएंगे, सबके एसएल लेंगे, उस टाइम हम कॉल बाय कर सकते हैं। फिर यहाँ से हम 50 पॉइंट का एसएल लेके चलेंगे, ठीक है। आ, पुट के लिए, पुट के लिए आपका फोर थर्टी, 430 काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। ये लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, हो सकता है पहली कैंडल ही जाके टच कर ले, ठीक है, क्योंकि पहली कैंडल में क्या रिटेलर्स एंट्री करते हैं और वो कोशिश करते हैं कि उनको दिखेगा यूएस मार्केट गिरा नहीं, वो साइड वे चल रहा है, वो ऑलरेडी 2-3 दिन गिर चुका है ना, तो अब हमारा मार्केट नहीं गिरा तो हमारा मार्केट अब गिर गया, तो हम इक्वल पे ही हैं। बट लोगों को क्या लगता है कि यूएस मार्केट तो 33,000 के ऊपर आ गया। देखो इस चीज़ को समझना कि किसी मार्केट में पहले, किसी मार्केट में बाद में, बट ग्लोबली जब चीज़ें होती हैं तो उसका इम्पैक्ट हर मार्केट पे होगा, ठीक है। कितना मैनेज कर सकते हैं, और मैनेज क्यों होते हैं, क्योंकि डेरिवेटिव मार्केट है, ठीक है, वहाँ पर काफ़ी बड़ा पैसा है जो इन्वॉल्व है, उसकी वजह से ये चीज़ें मैनेज होती हैं। वो हटा दो, कोई मैनेज नहीं करेगा, सब सबसे पहले निकला करेंगे, ठीक है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा समझ के चलना।
यहाँ पुट बाय कर सकते हैं, यहाँ कॉल बाय कर सकते हैं। टू फिफ्टी आप टू फिफ्टी क्योंकि मुझे लग रहा है कि अगर यहाँ आएगा तो तोड़ के एसएल लेके जाएगा तो टू ट्वेंटी तक जाएगा, तो टू ट्वेंटी पे हम बाय करेंगे, वन सेवेंटी का एसएल लेके चलेंगे, है ना। इसके अलावा कहाँ बाय कर सकते हैं, अगर लॉन्ग में बात करूँ तो अट्ठारह हज़ार नौ सौ पर आप ई टी एफ बाय कर सकते हो Nifty का, Bank-nifty का, ठीक है। एंड अट्ठारह हज़ार नौ सौ, ये, ये लेवल याद रखना है ना। यहाँ पर आप ई टी एफ बाय कर सकते हो और गलती से ये लेवल टूटे तब भी इस लेवल को याद रखना, क्योंकि वापस जब भी एस एल लेके ऊपर आएगा तो 900 के ऊपर आने के बाद बाइंग बहुत बड़ी आएगी, बहुत अच्छी बाइंग आएगी, ठीक है। तो ये चीज़ कब करना है, जब ये टूट जाए और वापस मार्केट इसके ऊपर आए तब। ओके, चलो अब Bank-nifty के Option Chain की बात कर लेते हैं। वहाँ क्या सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बिल्ड है। Forty three thousand one fifty के अराउंड क्लोजिंग हुई है। यहाँ हर फाइव हंड्रेड पे आपके सपोर्ट होंगे। फोर्टी थ्री थाउजेंड पे अच्छा सपोर्ट है, forty two thousand eight hundred पे सपोर्ट है and then forty two thousand five hundred पे सपोर्ट है। यानी अगर मैं पुट में हूँ तो मेरे को यहाँ बुक कर लेना है, इसके नीचे मैं पुट में हूँ तो यहाँ बुक कर लेना है, और इसके नीचे बुक पुट में हूँ तो यहाँ मुझे बुक कर लेना है। ये तो लेवल हुए। कॉल कब बाय करना है, अगर फाइव हंड्रेड टूटे नीचे जाए और ऊपर दूसरे कंडीशंस में आए तो मैं कॉल बाय करूँगा, ठीक है। एट हंड्रेड पर कंसोलिडेट करेगा, यानी एट हंड्रेड के ऊपर अगर कंसोलिडेट करेगा तो मैं कॉल बाय कर सकता हूँ। यहाँ पर हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट के एसएल रहेंगे और टू हंड्रेड थ्री हंड्रेड पॉइंट के टारगेट रहेंगे, ठीक है। तो दो पॉइंट तो यहाँ कॉल बाय कर सकते हैं। पुट कहाँ बाय कर सकते हैं, तो forty three thousand five hundred यहाँ पर आप पुट बाय कर सकते हो, काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बिल्डअप है। फाइव हंड्रेड पे पुट बाय कर सकते हो विद हंड्रेड पॉइंट एस एल। उसके बाद forty three thousand nine hundred यहाँ हम पुट बाय कर सकते हैं। तो लेवल क्लियर है जहाँ हमें पुट एंड कॉल बाय करना है। देखो यहाँ रेजिस्टेंस स्ट्रॉन्ग है, forty three thousand two hundred पे भी रेजिस्टेंस है, बट यहाँ पुट कब बाय कर सकते हैं, तो यहाँ काफ़ी देर यानी टू हंड्रेड वन फिफ्टी के नीचे अगर कंसोलिडेट करेगा, रेजिस्टेंस फेस करेगा टू हंड्रेड को, तब हम पुट बाय कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं कर सकते ना। और टू हंड्रेड के ऊपर कंसोलिडेट करे काफ़ी देर, एक डेढ़ घंटा आपने देखा कि इसके ऊपर कंसोलिडेट कर रहा है, तो हम कॉल बाय कर सकते हैं। तो इस चीज़ को ध्यान रखना, टू हंड्रेड के नीचे और टू हंड्रेड के ऊपर अलग सिनेरियो बनेगा। वन फिफ्टी के नीचे है तो पुट और टू हंड्रेड के ऊपर कंसोलिडेशन है तो कॉल, बट ये कंसोलिडेशन वन टू आवर्स का होना चाहिए। तो ये मौका कब मिलेगा, फिर वो बाइंग आएगी वही ढाई बजे करीब, है ना। तो टाइमिंग भी इंपॉर्टेंट फैक्टर रहती है इन चीज़ों में। आई होप यहाँ चीज़ें क्लियर हैं कहाँ कॉल एंड पुट बनेगा, एंड चीज़ों को समझ के चलना। और कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट। Thank you.